नरिंद्र मूदी की और से संबुधन किया जा रहा है बीजुपी के स्थाप्रदिवस के मौखे पर सीधे सुनवाते हैं आपको देवी और सज्जनों आज नवरात्री की पांचीवी तिसीपी है आज के दिन हम सभी मां सकंद माता की पूजा करते हैं और हम सबने देखा हैं मां सकंद माता कमल के आशन पर विराजमान रहती है और अपने दोनों हाथों में कमल का फूल थामे रहती है मेरी प्रार्थना है कि मां सकंद माता का आशिरवात देश वाचियों पर भार्तिय जन्ता पार्टी के प्रतेक कर्मत कारेकरता पर प्रतेक सदस्य पर हमेशा बना रहे मैं देश और दुनिया भर में फैले भाजपा के प्रतेक सदस्य को बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूँ कश्मीर से कन्या कुमारी कच्च से कोहिमा तक भाजपा एक भारत स्वेश्ट भारत के संकल्प को निरंतर स्वसक्त कर रही है स्वध्य डॉक्टर शामा प्रसाद मुखर जी पंडित दिंदाल पाद्य है जी अट्टाजी हरी वाजपाई जी राजमाता सिंधिया जी कुशावाव ठाकरे सुंदर्सी जी बंडारी अनेक अनेक महापुरूष ऐसी अनेक विब्रितियों ने जिनोंने जन्संग से लेकर भाजपा तर इस पार्टी के निर्मान में खुद को खपा दिया मैं उन सब के चरणों में नमन करता हूँ साथियों इस बार का स्थापना दिवस तीन वज़ों से बहुत महतोपुर हो गया है पहला कारण है कि इस समय हम देश की आजहादी के 75 वर्ष का पर्व मना रहे हैं आजहादी के आमृत महोत्सों मना रहे हैं यह प्रेणा का बहुत बड़ा अउसर है दूसरा कारण है तेजी से बदलती हुई वैस्विक परिश्थितियां बदलता हुआ ग्लोबल ओर्डर इसमें भारत के लिए लगातार नई संभावनाएं बन रही है तीसरा कारण भी उतना ही एहम है कुछ सब्ता पहले चार राज्यों में भाजपा की डबल इंजिन की सरकारे वापस लोगी है तीन दसकों के बाद राज्य सभा में किसी पार्टी के सदस्यों की संख्या सो तक महुची है यानि वैश्विक दरश्टिकोन से देखें या राश्ट्रिय दरश्टिकोन से देखें भाजपा का दाईत्वा भाजपा के प्रतेक कार्यकता का दाईत्वा लगातार बढ़ रहा है इसलिए भाजपा का प्रतेक कायर करता देश के सपनों का प्रतिनिदी है देश के संकल्पों का प्रतिनिदी है इस अमरित कान में भारत की सोच आत्मन निर्भरता की है लोकल को ग्लोबल बनाने की है सामाजिक न्याई की है समरस्ता की है इनी संकल्पों को लेकर एक विचार बीच के रूप में हमारी पार्टी की स्थापना हुई थे इसलिए ये अमरत का भाजपा के हर एक कायर करता के लिए कर्तव्यकाल है हमें देश के संकल्पों के साथ निरंतर जुड़े रहना है उनके लिए जीना है उनके लिए जूजना है देश के लिए खुद को खपा देना है साथियों एक समय था जब लोगों ने ये मान दिया था कि सरकार किसी भी आए लेकिन देश का कुछ नहीं हो पाएगा निराशा ही निराशा थी आज देश का एक एक जन गर्व से ये कह रहा है कि देश बदल रहा है तेजी से आगे बढ़ रहा है आज दुनिया के सामने एक ऐसा भारत है जो बिना किसी डर या दबाव के अपने हीतों के लिए अडिग रहता है जब पूरी दुनिया दो विरोधी दुरुओं में बटी हो तब भारत को एक ऐसे देश के रूपे देखा जा रहा है जो द्रड़ता के साथ मानवता की बात कर सकता है हमारी सरकार राष्टिय हितों को सर्वों पर ही रखते हुए काम कर रही है आज देश के पास नीतियां भी है नियत भी है आज देश के पास निर्णय शक्ति भी है और निश्चय शक्ति भी है इसलिए आज हम लक्ष तै कर रहे हैं उन्हें पूरा भी कर रहे हैं आपने भी देखा है कुछ समय पहले ही देश ने 400 बिलियन डॉलर याने 30 लाग करोर रुपिय से भी जादा के उपादों के एक्सपोर्ट का टारगेट पूरा किया है कोरोना के इस समय में इतना बड़ा लक्ष हासिल करना भारत के सामर्थ को दिखाता है कोरोना के खिलाब लड़ाई को भारत अपने संसाधनों से लड़ रहा है लगातार जीतने का प्रयांस कर रहा है आज भारत 180 करोर से ज्यादा वैक्सिन डोज देने वाला देश है आज पूरी दुनिया देख रही है कि इतने मुश्किल समय में भारत 80 करोर गरिवों बंचितों को मुप्त राशन दे रहा है सौ साल के इस सबसे बड़े संकट में गरीब को भुखा ना सोना पड़े इसके लिए केंद्र सरकार करीब करीब साड़े तीन लाग करोड रुपिय खर्च कर रही है बीते वर्षों में देश ले ये देखा कि जिस तरह अपने नागरिकों का जीवन आसान बनाना भाजपांच सरकारों की डबल इंजिन की सरकारों की प्राक्विक ता रही है गरीबों को पक्के घर से लेकर सौचाले के निर्मान तक आईश्मान भारत योजना से लेकर उजवला तक हर गर जल से लेकर हर गरिब को बैंक खाते तक ऐसे कितने ही काम हुए है जिनकी चर्चा अगर मैं करना शुरू करूँ तो शायद कई घंटे निकल जाएंगे सबका साथ सबका विकास के मंत्र के साथ हम सबका विश्वास प्राप्त कर रहे हैं देश के विकास के लिए दिन रात महनत कर रहे हैं साथियों आज़ादि के इस अमरित कान में हमने सेचुरेशन यानि जनकल्यान की हर योजना को शत्र प्रतिशत लाभार्तियों तक पहुचाने का जो संकल्प लिया है यह संकल्प अपने आप में बहुत विराठ है सेचुरेशन तक पहुचने के सब्यान का मतलब है बेद भाव की सारी गुंजाइस को खत्व करना तुस्त्री करन की आसांकाओं को समाप्त करना स्वार्ट के आधार पर लाभ पहुचाने की प्रवित्ति को खत्व करना और समाज की आखरी पंक्ति में खड़े आखरी व्यक्तिता सरकारी लाभ पहुचे ये सुनिश्चित करना यही तो है सबका साथ सबका विकास जब सरकारी मशिद्री का लक्ष हर पांत्र व्यक्ति तक पहुंचने का हो तो फिर पक्षपात बेदभाव तीक ही नहीं सकता इसलिए हमारा ये सेवा भाव अभ्यां सोशल जस्टीस सामाजी की न्याय का बहुत बड़ा माज्यम है भाजब के प्रते कारकरता को ये संदेश लेकर घर घर जाना है सबको जागरु करना है साथियों हमारे देश में दसकों तक कुछ राजनीतिक दलों ने सिर्फ वोट बेंक की राजनीति की किए कुछ लोगों को ही वाइदे करो जादा तर लोगों को तरसा कर रखो भेदभाव प्रस्टाचा ये सब वोट बेंक की राजनीतिका साइड इफेक्ट था लेकिन भाजपा ने इस वोट बेंक की राजनीतिकों ना सिर्फ टक कर दी हैं बल्कि इसके नुक्षान देश वाच्यों को समझाने में भी सफल रही है भाजपा की नेक नियत नेक इरादों से किये जा रहे कारिया उसे इसलिए जन्ता से भरपूर आशिरवाद मिल रहा है आज देश में ऐसी सरकार है जिसकी वैचारिक निष्टा अंतियोदय में है गरीबों दलीतों पिछडों महिलाओं के हीतों के लिए उनके उत्थान के लिए काम करना यह हमारी पार्टी के मुल समस्कार है इसलिए आज दलीतों पिछडों आदिवासियों किसानों नवजवानों के साथ ही जिस तरह महिलाएं भाजपा के पश्में बजबूती से खड़ी हुई हैं वो अपने आप में एक नए यूग की तांकत का प्रतिविंब है पिछले कई चुनावों में हमने लगातार देखा है भाजपा का विज़य चलग करने के लिए सबसे आगे हमारी माताय बहने आती है ये केवल एक चुनावी घटना भर नहीं है एक ऐसा सामाजिक और राष्ट्रिय जांगरा है जिसका इतिहास में विश्टेशन किया जाएगा देश ने महिलाओं को नए अधिकार दिये शूशाचन और कड़े कानुन से उनमें सुरक्षा का भाव पैदा किया महिलाओं के स्वास की चिंता से लेकर उनकी रसोई की चिंता गैस बिजली राषन की चिंता इनके जरिये देश ने उनका जीवन बढ़ला है आज देश की नारिशक्ति के भीतर जो आत्मविश्वास प्यादा हुआ है आर्थिक फैस्वों में उनकी जो सहभागिता बड़ी है वो भारत के भविश को दिशा दे रही है देश के विकास में महलाओं की भागिदारी बड़ें उनकी सक्रियता बड़ें ये विश्वास बड़ें ये हमारा बहुत बड़ा दाईत्व है साथियों हमारे लिए राजनीती और राष्रनीती साथ साथ चलते हैं हम राष्रनीती से राजनीती को अलब करकर के चलने वाले लोग नहीं हैं लेकिन ये भी सच्चाई है कि अभी भी देश में दो तरकी राजनिती चल रही है एक राजनिती है परिवार भक्ती की और दूसरी है राष्ट्र भक्ती की केंद्रियस्तर पर अलग अलग राज्चों में हमारे यहां कुछ राजनितीक दल है जो सिर्फ और सिर्फ अपने अपने परिवार के हीतों के लिए काम करते हैं परिवार भादी सरकारों में परिवार के सदश्यों का स्थानिय निकाई से लेकर समस्थ तक में दबदबा रहता है यह लोग भले ही अलग अलग राज्चों में हो लेकिन परिवार भाद के तार से जुड़े रहते हैं एक दूसरे के प्रस्टाचार को डग कर रखते हैं बीते दसकों में इस वज़े से देश का बहुत बड़ा मुक्साम हुआ है इन परिवार भादी पार्टियों ने देश के युवाओं को भी कभी आगे नहीं बढ़ने दिया उनके साथ हमेशा विश्वास गात किया है और आज हमें गर्व होना चाहिए कि आज भाजपा ही इकलोती पार्टी है जो इस चुनोती से देश को सज़क कर रही है सतर कर रही है पहली बार भाजपा ने ही इसके खिलाब बोलना शुरू किया और इसे चुनावी मुद्दा भी बनाया मुझे इस बात का संतोस है कि देश के लोग देश के युवा अब दीरे दीरे ये समझने लगे है कि किस तरह परिवारवादी पार्टियां लोग कंत्र की सबसे बड़ी दुश्मन है साथियों लोग कंत्र के साथ खिलवार करने वाली के पार्टियां सम्विधान और सम्विधानिक ववस्ताओं को भी कुछ नहीं समझती ऐसी पार्टियों से आज भी हमारे कारकरता अन्याय अत्याचार और हिंसा के खिलाब लोग कंत्रिक मुल्यों के साथ लड़ रहे इन में से कई कारकरता हो अपना बलिदान तक देना पड़ा हम सब हमारे इन कारकरताओं के परिवारों की बिड़ा में शामील है मैं सभी कारकरताओं को विश्वात दिलाता हूँ कि भाजपां ऐसे राज्यों में लोग तांत्रिक मुल्यों की फिर से स्थापना करने के लिए निरंतर संगर्ष करती रहेगी और यह महा संगर्ष यह महा यगना तब तक चलेगा जब तक लोग तंत्र जुरोदी ताकतों को हम पराश्त नहीं कर देते हैं साथ क्यों आज पार्टी के स्थापना दिवस पर मेरा एक आगर आपसे नमो एप पर कमल पुष्पम मोडूल से जुड़ने का भी है जिन अंगिनिक लोगों ने पार्टी के लिए देश के लिए खुद को खपा दिया तीन तीन चार चार पिड़ी खपा दिया